Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग Multiplexed सेवन सेगमेंट डिस्प्ले के बारे में बात करने वाले हैं। सो, इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोगों को नहीं पता जो हम लोगों की सिंगल सेवन सेगमेंट डिस्प्ले है वो क्या होती है और बेसिकली कैसे हम इसको प्रोग्राम करते हैं, तो आप इससे जो प्रीवियस दो वीडियोस हैं उनको ज़रूर से देख लीजिएगा। सो, फिलहाल हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि हम लोगों को यहाँ पर जो Multiplexed सेवन सेगमेंट डिस्प्ले है उसकी ज़रूरत क्या है। देखिए, हम लोगों ने इससे प्रीवियस जो वीडियो है उनमें देखा था कि अगर आप लोग यहाँ पर जो सेवन सेगमेंट है इसमें कोई भी वैल्यू डिस्प्ले करवाना चाहते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर जो इसकी एट डेटा लाइंस हैं इनको कनेक्ट करना पड़ता है अपने Microcontroller से। ठीक है, ये हम लोगों के डेटा लाइंस है एट, तो इनको आप लोग Microcontroller से कनेक्ट करते हैं और इसके बाद आप लोग जो ये कॉमन टर्मिनल है इसको ग्राउंड करते हैं अगर आपका ये जो सेवन सेगमेंट है कैथोड टाइप है, और इसको आप पॉजिटिव देते हैं अगर आप लोगों का ये जो सेवन सेगमेंट है वो कॉमन एनोड है तो। ठीक है, तो now suppose करते हैं अब हम लोगों को यहाँ पर एक से ज़्यादा सेवन सेगमेंट डिस्प्ले में अपनी वैल्यूज को डिस्प्ले करना है। ठीक है, तो सपोज करते हैं हम लोगों को यहाँ पर फोर सेवन सेगमेंट्स हैं और इनमें अपनी वैल्यूज डिस्प्ले करनी है, तो कैसे करेंगे? तो यहाँ पर एक अप्रोच तो ये रहेगा कि आप लोग जो यहाँ पर डिफरेंट सेवन सेगमेंट्स हैं उनकी जो डिफरेंट डेटा लाइंस हैं उनको सेपरेटली अपने Microcontroller से कनेक्ट करें। तो उस केस में देखिए आप लोगों को यहाँ पर एट डेटा लाइंस ये हैं, एट ये हैं, एट ये हैं और ये एट आपको यहाँ पर मिल रही हैं। तो टोटल आपको यहाँ पर थर्टी टू डेटा लाइंस को अपने Microcontroller से कनेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, बट हम लोगों का जो यहाँ पर Atmega8 है उसमें टोटल ट्वेंटी थ्री ही इनपुट आउटपुट पिंस मिलते हैं। तो ये जो हम लोगों का अप्रोच है इसको तो हम लोग यहाँ पर यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये अपने आप में इम्प्रैक्टिकल है। ठीक है, तो इसके बाद देखिए हम लोग क्या करते हैं, जो हम लोगों की यहाँ पर चारों सेवन सेगमेंट्स हैं इनकी जो डेटा लाइंस है इनको हम लोग आपस में इंटरकनेक्ट कर लेते हैं। तो इससे आप लोगों की यहाँ पर जो टोटल डेटा लाइंस है वो सिर्फ एट ही रहेंगी। ठीक है, और बाकी इसके बाद जो हम लोगों की यहाँ पर कॉमन टर्मिनल है इनको हम लोग सेपरेट रखते हैं, इनको हम आपस में इंटरकनेक्ट नहीं करते हैं। तो आपको यहाँ पर चार जो है यहाँ पर सेलेक्ट लाइंस मिलती हैं इन कॉमन पिंस के थ्रू। ठीक है, तो ये हम लोगों का जो सेलेक्ट लाइन है इसका क्या यूज है इसको हम आगे देखेंगे। तो अब देखिए यहाँ पर हम लोगों का जो आ, काम थर्टी टू पिंस के थ्रू हो रहा था वो काम आप यहाँ पर सिर्फ ट्वेल्व पिंस के थ्रू आप कर सकते हैं। ठीक है, तो जब हम लोग यहाँ पर डिफरेंट सेवन सेगमेंट्स की डेटा लाइंस को आपस में इंटरकनेक्ट करते हैं तो हम लोगों का यहाँ पर क्या है Multiplexed सेवन सेगमेंट डिस्प्लेज बन जाती हैं। ठीक है, तो अब इसके बाद देख लेते हैं हम लोग कैसे एग्जैक्टली हम लोग यहाँ पर कनेक्शंस करते हैं।
तो सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर हम लोगों का जो फर्स्ट पिन है ये बेसिकली ए पिन है। तो आप देख पाएंगे चारों की चारों जो सेवन सेगमेंट है इनकी जो ए पिन है इनको हम लोग आपस में इंटरकनेक्ट कर लेंगे। सेम ऐसे ही जो हम लोगों की सेकेंड टर्मिनल है या फिर बी टर्मिनल है इनको भी हम लोग आपस में इंटरकनेक्ट कर लेंगे। फिर सी को, फिर डी, ई, एफ, जी और डी पी। तो आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे हम लोगों की जो टोटल डेटा लाइन्स है वो एट ही रहेंगी। इसके बाद हम लोगों की जो सेवन सेगमेंट्स की कॉमन टर्मिनल्स होती हैं उनको आपस में हम लोग यहाँ पर इंटरकनेक्ट नहीं करते हैं, ठीक है। इनको हम सेपरेट ही यहाँ पर रखते हैं और सेपरेटली इनको हम लोग यहाँ पर सिग्नल्स देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे इनको हम लोगों ने सेपरेटली यहाँ पर रखा हुआ है। तो इनको हम लोग बेसिकली बोलते हैं सेलेक्ट लाइंस, ठीक है। तो इनके थ्रू ही हम लोग क्या है अपने जो यहाँ पर सेवन सेगमेंट्स हैं इनको कंट्रोल करते हैं। सो एग्जैक्टली ये यहाँ पर काम कैसे करता है इस चीज़ को हम लोग समझ लेते हैं। Now suppose initially हम लोगों ने यहाँ पर जो डेटा लाइन्स है इसमें वन का पैटर्न भेजा, ठीक है। अब फिलहाल हम लोग देखिए यहाँ पर क्या है, ये कॉमन कैथोड टाइप के सेवन सेगमेंट्स को यूज कर रहे हैं। तो कॉमन कैथोड के करस्पॉन्डिंग हम लोगों का जो वन है उसका पैटर्न क्या बनेगा, ये बनता है सिक्स जीरो, या फिर आप कह सकते हैं बी और सी जो डेटा लाइन है इसमें आप लोगों को वन मिलेगा, रेस्ट आपके जो डेटा लाइन्स हैं उनमें आपको जीरो मिलेगा। तो जैसे ही आप लोग यहाँ पर ये डेटा भेजेंगे, ये डेटा बेसिकली हम लोगों के हर एक सेवन सेगमेंट तक पहुंचेगा। बट किस सेवन सेगमेंट में आप इसको डिस्प्ले करवाना चाहते हैं ये बेसिकली हम लोग डिसाइड करते हैं अपने सेलेक्ट लाइंस के थ्रू, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए हम लोगों का ये जो सेवन सेगमेंट है ये कॉमन कैथोड टाइप है। तो आपको मैंने पहले भी बताया है, अगर आप किसी एक सेगमेंट डिस्प्ले में कोई चीज़ डिस्प्ले करवाना चाहते हैं और अगर वो यहाँ पर कॉमन कैथोड है तो उस केस में जो कॉमन टर्मिनल है उसको हम लोगों ने ग्राउंड करना होता है, या फिर आप कह सकते हैं आपने जीरो देना होता है। तो सपोज कीजिए हम लोग यहाँ पर जो भी डेटा आया है उसको सिर्फ फर्स्ट वाली जो हम लोगों की सेवन सेगमेंट है इस पर डिस्प्ले करवाना चाहते हैं, तो इसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को यहाँ पर जो एस एल वन है, सेलेक्ट लाइन वन है, इसको जीरो देना पड़ेगा और रेस्ट जो हम लोगों की यहाँ पर सेलेक्ट लाइन्स हैं इनको आप लोग वन, वन और वन देंगे। तो इस तरीके से हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ जो फर्स्ट हम लोगों की डिस्प्ले है इसमें वन डिस्प्ले होगा। Now suppose कीजिए अगर आप लोग यहाँ पर सिर्फ फोर्थ वाली में ये काम करवाना चाहते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर क्या करना होगा, आपको सिंपली जो सेलेक्ट लाइन फोर है इसको जीरो करना होगा, रेस्ट को आप लोग यहाँ पर वन रखेंगे, ठीक है। तो ये हम लोगों का कंसेप्ट है सेलेक्ट लाइंस का। नाउ इसके बाद इस चीज को हम लोग सिमुलेशन सॉफ्टवेयर के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। सो, ये हम लोगों का सिमुलेशन सर्किट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों ने चार कॉमन कैथोड सेवन सेगमेंट्स ली हुई है और इनिशियली हम लोगों ने देखे यहाँ पर जो इनकी डेटा लाइंस है इनको आपस में इंटरकनेक्ट करके रखा हुआ है और इसके बाद जो हम लोगों के यहाँ पर कॉमन टर्मिनल्स हैं इनको हम लोगों ने सेपरेटली यहाँ पर आ, रखा हुआ है, ठीक है। सो, यहाँ पर मैं आप लोगों को एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा। फिलहाल मैंने यहाँ पर जो मल्टीप्लेक्स सेवन सेगमेंट डिस्प्ले है वो मैनुअली बनाई हुई है।
ताकि आप लोगों को ये चीज़ समझ आए कि एग्जैक्टली कैसे हम लोगों का जो मल्टीप्लेक्स सेवन सेगमेंट डिस्प्ले है वो बनता है। अदरवाइज आप लोग यहाँ पर चाहें तो इनबिल्ट हम लोगों को मल्टीप्लेक्स सेवन सेगमेंट डिस्प्ले मिल जाती हैं और आप उनको चाहें तो डायरेक्टली भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं। बट फिलहाल मैंने यहाँ पर क्या किया है, इसको मैनुअली बना के आपको दिखाया है, ठीक है। तो अब समझते हैं कि एग्जैक्टली ये वर्क करेगा कैसे। देखिए हम लोगों के यहाँ पर जो डेटा लाइंस है ना, इनको हम लोगों ने पुल डाउन कर रखा है। मतलब कि इनिशियली जब आपके यहाँ पर बटन ऑफ कंडीशन में होंगे तो आप लोगों को यहाँ पर जो डेटा है वो जीरो मिलेगा, क्योंकि ये पुल डाउन है, ठीक है। ग्राउंड आप लोगों ने बेसिकली इनको किया है। और जो हम लोगों की यहाँ पर सेलेक्ट लाइंस हैं इनको हम लोगों ने पुल अप किया हुआ है। मतलब कि इनिशियली जब आपके यहाँ पर कोई भी बटन ऑन नहीं होंगे तो उस केस में आप लोगों के जो यहाँ पर सेवन सेगमेंट डिस्प्लेस की कॉमन टर्मिनल है उनमें आप लोगों को हाई वोल्टेज या फिर फाइव वोल्ट आपको मिलेगा, ठीक है। तो समझने के लिए हम लोग इसको यहाँ से प्ले करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम लोगों की जो डेटा लाइंस है उनमें आप लोगों को ब्लू कलर दिख रहा होगा, तो यहाँ पर कोई भी डेटा अभी नहीं आ रहा है, मतलब कि आपका यहाँ पर जीरो जीरो मिल रहा है। और वहीं अगर आप बात करें जो हम लोगों की यहाँ पर कॉमन टर्मिनल्स होती हैं तो उनमें देखिए हर किसी में आप लोगों को रेड कलर मिल रहा होगा। इसका ये मतलब है कि यहाँ पर आप लोगों को पॉजिटिव या फिर फाइव वोल्ट मिल रहा है। Now suppose हम लोग यहाँ पर वन जो पैटर्न है उसको भेजना चाहते हैं, तो आप लोगों को उसके लिए जो बी है और जो सी है इसको ऑन करना होगा। तो जैसे आप लोगों ने इन दोनों को ऑन किया तो देखिए हमारा जो डेटा है वो आ, सारी की सारी जो सेवन सेगमेंट्स है उसमें जा रहा है, ठीक है। बट अभी फिलहाल कहीं पर भी डिस्प्ले नहीं हो रहा है क्योंकि हम लोगों का यहाँ पर जो सेलेक्ट लाइंस हैं चारों की चारी चारों वो हाई हैं, ठीक है। अब जिस पर्टिकुलर सेवन सेगमेंट में आप डेटा शो करना चाहते हैं उस पर्टिकुलर सेलेक्ट लाइन को आप लोगों ने यहाँ पर ग्राउंड करना होगा इस बटन को प्रेस करके। Now suppose अगर आप यहाँ पर सिर्फ फर्स्ट वाली जो लोकेशन है या फिर फर्स्ट वाली जो सेवन सेगमेंट है उसमें ये जो वन है इसको दिखाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्या है इस सेलेक्ट लाइन को प्रेस करना है। तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर वन जो है वो प्रिंट हो जाएगा। और सेम ऐसे अगर आप यहाँ पर फोर्थ में करना चाहते हैं तो आप इसको प्रेस कीजिए तो आपका यहाँ पर भी डिस्प्ले होगा। अगर सेकंड में करना चाहते हैं तो आप इसको प्रेस कीजिए, थर्ड में करना चाहते हैं तो इसको प्रेस कीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों का देखिए यहाँ पर जो सेलेक्ट लाइन है उनको हम लोग यूज करते हैं। तो ये तो आप लोगों ने देख लिया कि कैसे हम लोग एक जो डेटा है उसको पर्टिकुलर सेवन सेगमेंट में डिस्प्ले करवाते हैं। Now suppose कीजिए हम लोग यहाँ पर जो अलग अलग सेवन सेगमेंट है उसमें अलग अलग वैल्यूज डिस्प्ले करवाना चाहते हैं, तो उस केस में क्या करेंगे? तो ये चीज हम लोगों का इन स्विचेस के थ्रू नहीं हो पाएगा। इस चीज के लिए हम लोगों को Microcontroller के थ्रू ही अपनी जो सेवन सेगमेंट्स हैं उनको ऑपरेट करना पड़ेगा। तो इसके बाद हम लोग समझ लेते हैं कि एग्जैक्टली जो यहाँ पर अलग अलग डेटा है वो हम लोग कैसे सेवन सेगमेंट्स में डिस्प्ले करवा सकते हैं।
तो ये आप लोग देखिए, ये हम लोगों ने इनबिल्ट Multiplexed 7 segment display को अब यूज़ किया है और इसको हम लोग जो है अपने Atmega8 के साथ कनेक्ट कर रहे हैं। इसमें जो हम लोगों की डेटा लाइंस है इनको हम लोग पोर्ट डी में कनेक्ट कर रहे हैं और जो हम लोगों की यहाँ पर सेलेक्ट लाइंस हैं इनको हम P C one two three four में कनेक्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो अब इसके बाद हम लोग समझ लेते हैं कि डिफरेंट जो डेटा है वो हम लोग कैसे इस पर्टिकुलर 7 सेगमेंट में डिस्प्ले करवाएंगे। तो इस चीज़ को आपको थोड़ा सा ध्यान से सुनना है। Now suppose कीजिए हम लोग यहाँ पर जो फर्स्ट डिस्प्ले है इसमें 1 प्रिंट करना चाहते हैं, सेकंड में 2, थर्ड में 3 और फोर्थ में 4 डिस्प्ले करवाना चाहते हैं। तो देखिए ये जो अलग अलग डेटा है ना, ये हम लोग एक इंस्ट्रक्शन के थ्रू तो नहीं दे सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जो भी आप लोग यहाँ पर एक टाइम में डेटा भेजते हैं वो डेटा हम लोगों के हर एक 7 सेगमेंट तक पहुंचता है। तो इंडिविजुअल यहाँ पर जो हम लोगों के 7 सेगमेंट्स हैं उनमें साइमल्टेनियसली हम लोग यहाँ पर डेटा नहीं भेजते हैं। इसकी जगह हम लोग क्या करेंगे, वन बाय वन यहाँ पर डेटा भेजते हैं, ठीक है। तो सपोज कीजिए आपने यहाँ पर 1 भेजना है फर्स्ट वाले 7 सेगमेंट में, तो सबसे पहले आप यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए जो सेलेक्ट लाइन 1 है इसको लो करेंगे, बाकी तीनों को हाई रखेंगे। तो इससे क्या होगा, आपका जो फर्स्ट वाला 7 सेगमेंट है वो एक्टिवेट रहेगा, बाकी तीनों हम लोगों के ऑफ रहेंगे, ठीक है। अब इसके बाद आप लोग यहाँ पर अपना डेटा ट्रांसमिट करेंगे। सपोज कीजिए आप यहाँ पर 1 भेजना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग जो हम लोगों का यहाँ पर कॉमन कैथोड का पैटर्न बनता है उसको आप लोग यहाँ पर भेज देंगे। तो जैसे आप भेजेंगे वैसे हम लोगों का जो फर्स्ट जो 7 सेगमेंट है इसमें 1 प्रिंट हो जाएगा। ना इसके बाद देखिए हम लोगों को क्या करना है, जो हम लोगों की सेकंड 7 सेगमेंट डिस्प्ले है इसमें 2 प्रिंट करना है। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोगों को सेकंड वाली जो 7 सेगमेंट है इसको एक्टिवेट करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पर क्योंकि कॉमन कैथोड यूज कर रहे हैं तो आपको PC2 जो है इसमें 0 देना होगा, बाकी PC1, PC3 और PC4 में आप 1 ही देंगे। तो उससे हम लोगों का जो सेकंड वाला 7 सेगमेंट है वो एक्टिवेट हो जाएगा। और इसके बाद आप लोग यहाँ पर क्योंकि 2 प्रिंट करवाना चाहते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर जो डेटा लाइंस हैं उनमें अपना जो 2 है उसका पैटर्न भेजना पड़ेगा। तो जैसे आप ये काम करेंगे तो आपका यहाँ पर क्या है 2 प्रिंट हो जाएगा। सेम ऐसे ही उसके बाद आप यहाँ पर जो थर्ड है इसमें 3 प्रिंट करवाना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग जो हम लोगों का PC3 है इसको आप 0 देंगे, बाकी तीनों जो हम लोगों की यहाँ पर सेलेक्ट लाइन्स है इनको आप 1 रखेंगे। और इसके बाद आपका जो 3 का पैटर्न है उसको आप भेजेंगे तो आपका यहाँ पर 3 प्रिंट हो जाएगा। फिर फोर्थ के लिए आप लोग यहाँ पर जो PC4 है इसको 0 रखेंगे, बाकी PC1 2 3 को आप 1 देंगे तो उससे आपका जो फोर्थ वाली 7 सेगमेंट है वो सेलेक्ट हो जाएगी। और इसके बाद जो 4 का पैटर्न है उसको आप भेज देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों का यहाँ पर काम होगा। अब देखिए यहाँ पर एग्जैक्टली होता क्या है कि एक टाइम में सिर्फ एक ही चीज आप डिस्प्ले करवा सकते हैं, बट इस चीज को हम लोग इतना फास्ट करते हैं कि हम लोगों का जो ह्यूमन आई है ना वो उसको डिटेक्ट नहीं कर पाता है। बट प्रैक्टिकली यहाँ पर होता क्या है कि आप लोगों का एक टाइम में एक ही डेटा ट्रांसमिट हो रहा होता है। ये चीज़ हम लोगों को पता है, ठीक है, हम प्रोग्रामर हैं, हम लोगों को पता है। बट जो ह्यूमन नॉर्मल होगा जिसको इसके बारे में पता नहीं है उसको क्या लगेगा कि ये जो है प्रॉपरली डिस्प्ले यहाँ पर हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर फर्स्ट सेवन सेगमेंट से जब हम लोग सेकंड सेवन सेगमेंट में जाते हैं या फिर सेवन सेकंड से थर्ड में जाते हैं या फिर थर्ड से फोर्थ में जाते हैं, तो इसके बीच में हम लोगों को क्या है यहाँ पर एक स्पेसिफिक डिले देना होता है। तो ये जो डिले है ये हम लोगों का 5 मिली सेकेंड से 10 मिली सेकेंड के बीच में वेरी करता है। तो जिस समय आप लोग इसको हार्डवेयर में इंप्लीमेंट करेंगे तो वहां पर आप लोगों को थोड़ा सा अपना कैलिब्रेशन करना होता है। और अगर आप लोग इस डिले को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं तो यहाँ पर होगा क्या कि जो यहाँ पर चीज़ें डिस्प्ले होनी थी वो एक साथ डिस्प्ले ना होके वो वन बाय वन आपको यहाँ पर डिस्प्ले होती हुई नजर आती है, ठीक है। सो multiplexed सेवन सेगमेंट डिस्प्ले की जो प्रोग्रामिंग है इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। आई होप आप लोगों को इतनी चीजें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वैसे जब आप इसकी प्रोग्रामिंग देखेंगे तो वहीं पर हम लोगों को काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, बट फिर भी अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो बने रहिएगा मेरे साथ। बने रहने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग जरूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।